Hello everyone, welcome to TrueMaths. कैसे हैं आप सब लोग? चलिए इस वीडियो में क्वेश्चन नंबर थर्ड सॉल्व करते हैं, exercise 1.4 का। ठीक है, अच्छा इसमें इंपॉर्टेंट चीज क्या है, क्वेश्चन दिया हुआ है कि the following real numbers have decimal, decimal expansion as given below. तो तीन क्वेश्चन है यहाँ पे, फर्स्ट, सेकंड और थर्ड, तीनों का डेसिमल एक्सपेंशन दिया हुआ है और आपने डिसाइड करना है वेदर दे आर रैशनल और नॉट। तो आपने पता लगाना है कि यार रैशनल है या नहीं है। ठीक है, और अगर वो रैशनल हैं तो आपने पता लगाना है कि वो पी अपॉन क्यू की फॉर्म में लिखे जा सकते हैं। तो अगर ऐसा है तो आप क्यू के फैक्टर्स के बारे में क्या जानते हैं या क्या कह सकते हैं कंफर्म। ठीक है, अच्छा सबसे पहले यहां पे आपको ना दो चीजें समझने की जरूरत है। सबसे पहले रैशनल नंबर्स की डेफिनेशन क्या होती है, एक चीज, और दूसरा टर्मिनेटिंग नॉन टर्मिनेटिंग डेसिमल में फर्क क्या होता है। ठीक है, ये मैं पिछले वीडियो में भी समझा चुका हूं, टर्मिनेटिंग कौन सा होता है, नॉन टर्मिनेटिंग कौन सा होता है। यहां एक और नई चीज है जो मैं अभी आपको समझाता हूं। ठीक है, सबसे पहले हम डेसिमल एक्सपेंशंस के बारे में पढ़ते हैं। डेसिमल जो एक्सपेंशंस होते हैं, डेसिमल्स जो नंबर होते हैं, वो ना तीन तरीके के पॉसिबल होते हैं। मैंने देखो यहाँ राइट साइड में लिखा हुआ है, डेसिमल तीन तरीके का होता है। सबसे पहले डेसिमल होता है जो टर्मिनेट हो जाता है। ठीक है, जो सबसे पहले क्या हो जाता है, टर्मिनेट। जैसे देखो ये पहला वाला दिख रहा है आपको, ठीक है, ये क्या हो रहा है, टर्मिनेट हो रहा है। जैसे मैं एक एग्जांपल लिखता हूं यहाँ पे पॉइंट थर्टी फोर, तो ये कैसा है, ये टर्मिनेटिंग है, खत्म हो गया एक टाइम के बाद। पॉइंट सिक्स कैसा नंबर है, टर्मिनेटिंग है, क्योंकि एक टाइम के बाद खत्म हो जा रहा है। थ्री पॉइंट सिक्स टू, ये भी कैसा डेसिमल है, टर्मिनेटिंग डेसिमल है, खत्म हो जा रहा है। तो एक तो टर्मिनेटिंग डेसिमल होता है। अगला है non terminating but repeating decimal. जैसे for example point three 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 and कहां तक, इंफिनिटी तक, जब तक जा रहा है ये तब तक चलता रहेगा। ठीक है, तो इसको क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं नॉन टर्मिनेटिंग, मतलब ये टर्मिनेट नहीं कर रहा लेकिन रिपीट कर रहा है। देखिए यहां पे थ्री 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 अपने आप को क्या कर रहे हैं, रिपीट कर रहे हैं। ठीक है, तो ये दूसरे टाइप का डेसिमल है। सबसे पहला टर्मिनेटिंग खत्म हो जाता है, दूसरा जो खत्म नहीं होता बट रिपीट करता है, और तीसरा ऐसा होता है जो खत्म भी नहीं होता और अपने आप को रिपीट भी नहीं करता। जैसे फॉर एग्जांपल पॉइंट one three four six eight zero one two, sorry इसको थोड़ा सा रब कर लेते हैं, ठीक है, वापस चलिए, ठीक है। और यहाँ पे लेट से मैं सिक्स और इसमें ऐड कर लेता हूँ, और ये dash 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 मतलब ये इन्फिनिटी तक जा रहा है, ठीक है। तो ये कैसा डेसिमल है? ये पहली बात नॉन टर्मिनेटिंग है, खत्म नहीं हो रहा, डैश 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 से हमें ये पता लगा रहा है खत्म नहीं हो रहा है, चलता जा रहा है, और Non-repeating है, इसमें देखिए कोई भी डिजिट रिपीट नहीं कर रही है। तो पहली चीज तो हमें ये पता चली कि जो डेसिमल होता है वो ये तीन तरीके का होता है, non terminating but repeating, non terminating non repeating and terminating, ठीक है। तो ये तीन टाइप का डेसिमल एक्सपेंशन पता चला आपको। चलिए अब इसमें आपने याद क्या रखना है, इसमें ये जो पहले दो डेसिमल एक्सपेंशन है इनको हम बोलते हैं रैशनल नंबर्स। मतलब रैशनल नंबर के अब आपको दो डेफिनेशन, डेफिनेशंस पता है। एक, जिन नंबर को p अपॉन क्यू की फॉर्म में लिखा जा सकता है उनको हम क्या बोलते हैं, रैशनल नंबर बोलते हैं। बट एक डेफिनेशन होती है डेसिमल के अकॉर्डिंग, तो ऐसे डेसिमल जो टर्मिनेट हो जाए उसको भी हम क्या बोलते हैं, रैशनल नंबर। और ऐसे नंबर जो नॉन टर्मिनेटिंग हैं बट रिपीट कर रहे हैं अपने आप को, तो वो भी क्या है, रैशनल नंबर्स हैं। बात समझ आई? और आखिरी है ये जो नॉन टर्मिनेटिंग और Non-repeating number है, इनको हम बोलते हैं इररेशनल नंबर्स। इसको क्या बोलते हैं, इररेशनल नंबर्स। बात समझ आ रही है? कोई दिक्कत? बहुत बढ़िया। आप अगर प्रॉब्लम है आप प्लीज इस वीडियो को पॉज करके या रिवाइंड करके दोबारा देखिए, आपको समझ आ जाएगा अगर कोई प्रॉब्लम हो रही है। चलिए इसमें आगे बढ़ते हैं। आपको बताना था कि इसमें बताना था कि जी इन तीन में से कौन सा रैशनल है कौन सा नहीं है। अब मुझे पता है रैशनल की डेफिनेशन, एक तो जी पी अपॉन क्यू की फॉर्म में जिसको लिखा जा सकता है वो रैशनल है, लेकिन अगर बात डेसिमल में दी गई है तो ऐसा डेसिमल जो टर्मिनेट हो जाए या नॉन टर्मिनेटिंग हो बट रिपीट करे, तो उन दोनों को तो हम बोलते हैं रैशनल। और जो बच जाता है non terminating non repeating decimal उसको क्या बोलते हैं, इररेशनल। ठीक है, बात समझ आई? चलो ठीक है, पहला नंबर देखिए ये कैसा है इन तीनों में से, डेसिमल है और टर्मिनेटिंग है, क्योंकि डैश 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 नहीं है, इसका मतलब ये खत्म हो जा रहा है। तो जो टर्मिनेटिंग डेसिमल होता है उसको क्या बोलते हैं, रैशनल नंबर्स, ठीक है। इसका जो सेकंड पार्ट है वो अभी सॉल्व करेंगे, पहले पहले पार्ट को ही सॉल्व करते हैं, डिफरेंशिएट कर लेते हैं कौन सा रैशनल कौन सा नहीं। अच्छा, दूसरा वाला देखिए, पॉइंट वन, पहली बार डेसिमल है और कैसा है, one two zero, one two zero zero, one two zero zero zero, one two zero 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 zero. That means ये नॉन टर्मिनेटिंग तो है, देखिए डॉट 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 लगा है, दैट मीन्स ये खत्म नहीं हो रहा, लेकिन ये अपने आप को रिपीट भी नहीं कर रहा है। देखिए पहले वन टू जीरो है, फिर वन टू जीरो जीरो है, फिर वन टू जीरो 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 है, तो ये रिपीट नहीं कर रहा। देखिए हर बार चेंज हो जा रही है नंबर्स। तो ऐसा नंबर जो non terminating and non repeating होता है उसको हम क्या बोलते हैं, इररेशनल नंबर, ठीक है। लास्ट वाला डेसिमल है। और हाँ, अब मैं आपको एक चीज और बताता हूं, जैसे ये point three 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 है, इसको मैं दरअसल पॉइंट थ्री बार भी लिख सकता था, इसको हम बोलते हैं बार। इसके ऊपर देखिए थ्री के ऊपर छोटा सा डैश लगा होता है। इसका मतलब ये समझते हैं maths में कि पॉइंट के बाद जो भी डिजिट के ऊपर बार लगा है, ये डिजिट अपने आप को रिपीट करती जा रही है इनफाइनाइट टाइम्स। इनफाइनाइट टाइम्स का मतलब अनगिनत बार, मतलब ये बस जाता जा रहा है। तो सेम उसी तरीके से यहाँ पे forty three point one two three four five six seven eight nine का क्या मतलब है, उसके ऊपर ये देखिए डैश लगा हुआ है, मीन्स ये बार है। इसका मतलब ये अपने आप को क्या करता जा रहा है, रिपीट करता जा रहा है इनफाइनाइट टाइम्स, मतलब अनंत तक ये रिपीट करता रहेगा। दैट मीन्स ये कैसा डेसिमल है, ये नॉन टर्मिनेटिंग है, खत्म नहीं हो रहा, पर अपने आप को क्या कर रहा है, रिपीट। कैसे पता चला, इस बार की वजह से पता चला, ठीक है। तो ऐसे नंबर्स को भी हम क्या बोलते हैं, इनको हम बोलते हैं रैशनल नंबर्स, ठीक है। तो पहला पार्ट हमने सॉल्व कर लिया, तीनों में से रैशनल और रैशनल का डिफरेंशिएट कर लिया। दूसरा पार्ट, अगर वो रैशनल है और ऑब्वियसली अगर वो रैशनल है तो उनको ऑब्वियसली पी अपॉन क्यू, क्यू की फॉर्म में तो लिखा ही जा सकता है, है ना, क्योंकि वो रैशनल है। तो आपको बताना है कि जो क्यू है अपॉन में, इसके फैक्टर्स के बारे में आप क्या बता सकते हो, ठीक है। अब इसके लिए आपको पिछले वाला वीडियो एक बार जरूर देखना होगा जिसमें क्वेश्चन नंबर फर्स्ट सॉल्व किया गया है कि टर्मिनेटिंग और नॉन टर्मिनेटिंग में फर्क क्या होता है। तो टर्मिनेटिंग होने के लिए, जैसे कि ये पहला वाला आपको दिख रहा है, इसमें जो डिनोमिनेटर है इसमें सिर्फ और सिर्फ किसके फैक्टर्स होने चाहिए, फाइव एंड टू के। तो इसका मतलब कंफर्म एक चीज हम बता पा रहे हैं कि ये जो आपको डिनोमिनेटर में दिखाई दे रहा है इसमें सिर्फ और सिर्फ किसकी पावर्स है, फाइव की एंड टू की। तो पहली चीज हमें ये पता चली पहले वाले में। लेकिन दूसरे वाले में क्योंकि ये टर्मिनेटिंग नहीं है, दैट मीन्स इसमें इनके प्राइम फैक्टर्स कुछ भी हो सकता है, ठीक है, मतलब टू एंड फाइव के अलावा कुछ और होगा इसमें प्राइम फैक्टर। ठीक है, और इरेशनल का तो ऐसा हम कुछ पता नहीं कर सकते। तो इस वीडियो को इस तरीके से हम बहुत इजीली समझ सकते हैं। स्टिल आपको नहीं समझ आया तो वैसे तो आप इस वीडियो को एक और बार रिवाइंड करके देखिए, अदरवाइज हमारा व्हाट्सएप नंबर नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप प्लीज़ उसको हमें कॉल कीजिए, व्हाट्सएप पे क्वेश्चंस पूछिए, नीचे कमेंट में भी आप हमें बता सकते हैं वीडियो में समझ आया तो कैसी लगी आपको वीडियो, नहीं समझ आया तो कौन सा पार्ट समझ नहीं आया। ठीक है, आप प्लीज़ अपने दोस्तों को भी लाइक शेयर कीजिए वीडियो, उनको बोलिए सब्सक्राइब करने के लिए हमारा चैनल, आप भी कीजिए। और प्लीज़ आप हमें नए videos के लिए आप हमें प्लीज़ ऐप भी डाउनलोड कर सकते हैं, उसमें आ, हम लोगों क्या सारे के सारे आपके जो videos हैं एक जगह पे मिल जाएंगी और आप हमें ईजिली क्वेश्चंस आंसर भी पूछ सकते हैं जो आपके डाउट्स होंगे। और thank you very much for watching. आप प्लीज़ मुझे बताइए आपको ये वीडियो कैसा लगा। Thanks for watching.